Slowly kisses passing by the river.
Hello friends, welcome to my channel Tech Ex. मेरा नाम टुकाई भट्टाचार्य है। ये VLC media player का जो सीरीज चल रहा था उस सीरीज का दूसरा वीडियो है। इस वीडियो पर हम जानेंगे कि VLC media player को कैसे हम एक स्क्रीन रिकॉर्डर की तरह यूज़ कर सकते हैं। इसके लिए आपके डेस्कटॉप और लैपटॉप पर VLC media player का इंस्टॉल्ड होना ज़रूरी है। VLC media player का जो इंस्टॉलेशन प्रोसेस है वो देखने के लिए आप मेरे चैनल का जो पहला वीडियो है वो देख सकते हैं। VLC media player का जो स्क्रीन रिकॉर्डर फीचर है उसको यूज़ करने के लिए आपको पहले VLC media player को ओपन कर लेना पड़ेगा। ओपन कर लेने के बाद आप ऊपर देख सकते हैं कुछ ऑप्शंस दिए गए हैं। मीडिया ऑप्शन पर आपको क्लिक करना पड़ेगा। उसके बाद आप ओपन कैप्चर डिवाइस पर क्लिक करेंगे। एक पॉपअप बॉक्स आपके सामने ओपन होगा। वहाँ पर कैप्चर मोड जो है उसको डेस्कटॉप पर करना पड़ेगा। आप कैप्चर मोड डेस्कटॉप करते ही एक डिसर्ट फ्रेम रेट का ऑप्शन आपके सामने दिया जाएगा। मतलब आपका जो रिकॉर्ड वीडियो होगा उस किस फ्रेम रेट पर होगा वो आपको तय करना है। मैं इधर थर्टी रख देता हूँ, आप चाहे तो फिफ्टीन या टेन भी रख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर जो एरो है, एरो पर आपको क्लिक करना पड़ेगा और कॉन्वर्ट पर क्लिक करना पड़ेगा। उसके बाद और एक पॉपअप बॉक्स आपके सामने आएगा। वहाँ पर सोर्स है वो स्क्रीन ही रहने दीजिएगा, यहाँ पर कोई छेड़छाड़ मत कीजिएगा। उसके बाद जो प्रोफाइल है, प्रोफाइल आपको video H two six four plus M P three M P four ये जो वाला प्रोफाइल है इसको आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा। ये सिलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद आपको डेस्टिनेशन फाइल को चूज़ करना पड़ेगा। मतलब आप रिकॉर्ड करने के बाद ये जो वीडियो है कहाँ पर रखेंगे उसका लोकेशन आपको चूज़ करना पड़ेगा। इसके लिए मैं ब्राउज़ कर लेता हूँ पहले, और मैं डेस्कटॉप पर रखना चाहूँगा इसलिए डेस्कटॉप चूज़ कर लेता हूँ और वीडियो का एक नाम दे देता हूँ।
मैंने अपने वीडियो का नाम दे दिया। अब सेव कर लेता हूँ। सेव करने के बाद डेस्टिनेशन फाइल का जो लोकेशन है वो यहाँ पर आ चुका है। अब स्टार्ट करते ही VLC media player आपके डेस्कटॉप या लैपटॉप का स्क्रीन को रिकॉर्ड, रिकॉर्ड करना स्टार्ट कर देगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। आप इधर देख सकते हैं कोने में ये स्टार्ट हो चुका है, ये स्क्रीन को रिकॉर्ड करना स्टार्ट कर चुका है। अभी मिनिमाइज करता हूँ, थोड़ा काम कर लेता हूँ जिससे कि आपको पता चले कि ये स्क्रीन को रिकॉर्ड कर रहा है। आप इधर, इधर भी देख सकते हैं डेस्टिनेशन फाइल का जो लोकेशन मैंने दिया था वहाँ पर ये वीडियो तैयार होना स्टार्ट हो चुका है। अभी इसको स्टॉप करने के लिए यहाँ पर आपका स्टॉप बटन पर क्लिक करना पड़ेगा। करते ही आपका उधर वीडियो रेडी हो जाएगा। देखिए वीडियो रेडी हो चुका है। चलिए देखते हैं। आप देख सकते हैं कि ये स्क्रीन को रिकॉर्ड कर रहा था। स्क्रीन रिकॉर्ड करते समय मैंने जो भी कुछ किया उसको रिकॉर्ड कर लिया। इस तरह से आप VLC player की मदद से अपने स्क्रीन को रिकॉर्ड कर सकते हैं। पर एक कमी यहाँ पर भी है, ये ऑडियो को रिकॉर्ड नहीं कर सकता। इसके लिए आपको एक वॉइस रिकॉर्डर का ज़रूरत पड़ेगा जो साथ ही साथ आपको ऑडियो को भी रिकॉर्ड करे। उसके बाद वीडियो और ऑडियो फाइल को अलग-अलग सेपरेट करके मार्च करना पड़ेगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you very much Tech Ex को देखने के लिए।